Hello people hope you are doing well आज हम लोग बात करेंगे Schools Of Criminology के बारे में। क्रिमिनोलॉजी क्या है, इसका इंट्रोडक्शन वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है तो अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो देख सकते हैं। अब इसके स्कूल्स कौन कौन से हैं, उस बारे में हम लोग बात करेंगे। तो pre classical school classical school neo classical school positive school sociological school और जियोग्राफिकल स्कूल मतलब कि इन लोगों के हिसाब से जब जब ये स्कूल स्टैब्लिश थे स्टैब्लिश्ड थे तो लोग क्या सोचते थे क्राइम के बारे में, किस तरीके से वो ऑफेंडर्स को देखते थे, क्या पनिशमेंट्स होती थी, वो सब बताता है ये सारे स्कूल्स ठीक है? तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं प्री क्लासिकल स्कूल के बारे में। प्री क्लासिकल स्कूल सेवनटीन से एटीन सेंचुरी तक था। इसमें क्या था? Religion was at peak level जो रिलीजन था वो बहुत ही पीक लेवल पे था और कोई साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन नहीं था किसी भी चीज का, किसी भी क्राइम का। सब लोग समझते थे कि कोई सुप्रीम पावर है, ठीक है, और another world apart from this world और इसके, इस दुनिया के अलावा भी कोई एक अलग दुनिया है, ठीक है, और किसी ईवल पावर का इन्फ्लुएंस होता है क्रिमिनल्स के ऊपर मतलब कोई मान लो कोई शैतानी पावर का इन्फ्लुएंस होता है क्रिमिनल्स के ऊपर जिसकी वजह से वो कोई क्राइम कर बैठते हैं, ठीक है। एंड उसकी क्या होता है कि उनका जो सेंस ऑफ मोरालिटी है, क्रिमिनल्स का जो सेंस ऑफ मोरालिटी है वो वो लूज कर देते हैं, वो उनके दिमाग से खत्म हो जाता है। उस इन लोगों के लिए ये सारी बातों का एक ही निष्कर्ष निकलता था कि इसका जो ट्रीटमेंट है, क्रिमिनल को ट्रीट करने का तरीका बस यही है कि उसे हद टॉर्चर किया जाए, ठीक है, कि उसे बहुत ज्यादा टॉर्चर किया जाए जो क्रिमिनल है, तभी वो सुधर सकता है। तो ये था प्री क्लासिकल स्कूल के बारे में। अब हम बात करते हैं क्लासिकल स्कूल के बारे में। तो क्लासिकल स्कूल था एटीन सेंचुरी में। इसके सपोर्टर थे Beccaria and he rejected the pre classical schools theory. इन्होंने इसको रिजेक्ट कर दिया। इन्होंने कहा इनका जो स्कूल था वो बेस्ड था फ्री will concept पे। इसका ये मतलब है कि जो क्रिमिनल है वो अपनी विल से, अपनी मर्जी से क्राइम करता है, किसी भी इविल पावर का या किसी, किसी का भी उस पर कोई इन्फ्लुएंस नहीं होता, ठीक है। और ये मानते थे प्लेजर और पे, पेन के प्रिंसिपल को, यानी कि प्लेजर किस हिसाब से कि ऑफेंडर को क्राइम करके प्लेजर मिल रहा है, दूसरों को पेन दे करके उसको प्लेजर मिल रहा है कि वो दूसरों को देख रहा है कि वो दर्द में है तो उसे बहुत मजा आ रहा है, तो वो इस चीज को मानते थे, ठीक है। Punishment should be directly proportional to the intensity of crime. यहाँ पर क्या बात थी, इस स्कूल के हिसाब से जो पनिशमेंट होनी चाहिए वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होनी चाहिए क्राइम से। जो पनिशमेंट होगी क्राइम की, मान लो किसी ने कोई मर्डर किया है तो जो उसकी पनिशमेंट होगी वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी। वो जो पनिशमेंट होगी वो अगर किसी ने थेफ्ट कमिट किया है तो वो पनिशमेंट उसको सेम पनिशमेंट नहीं दी जाएगी जो मर्डर के लिए दे दी जा रही है, ठीक है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी।
अब इस स्कूल का जो फोकस था वो सिर्फ़ क्राइम के ऊपर था। कोई इन्होंने जो इंडिविजुअल इंडिविजुअल डिफरेंस को इन्होंने पूरी तरीके से इग्नोर कर दिया। आप इंडिविजुअल डिफरेंस का मतलब क्या है? इंडिविजुअल डिफरेंस का मतलब ये है कि कोई भी डिफरेंस नहीं था हैबिचुअल ऑफेंडर के बीच में और फ़र्स्ट टाइम ऑफेंडर के बीच में। कि मान लो अगर किसी ने फ़र्स्ट टाइम भी कोई क्राइम कमिट किया है, किसी ने फ़र्स्ट टाइम भी कोई गलती की है तो उसे भी इस तरीके से सजा मिलती थी जैसे कि वो एक हैबिचुअल ऑफेंडर है, ठीक है? तो ये हो गई क्लासिकल स्कूल की बात। अब हम बात करते हैं न्यू क्लासिकल स्कूल के बारे में। ये एक अपग्रेडेड वर्जन था क्लासिकल स्कूल का। फोकस्ड इसका किस पे था? फोकस किस पे था? To understand the facts circumstances and mental state of the offender कि वो फैक्ट्स को समझें सर्कमस्टांसेस को समझें, क्या मतलब क्राइम के फैक्ट्स को समझें क्राइम के सर्कमस्टांसेस को समझें और जो मेंटल स्टेट है ऑफेंडर का उसको समझें। और इन्होंने ऑफेंडर की जो है वो कई सारी कैटेगरीज कर दी थी, जैसे कि first time offender habitual offender minor insane idiot ठीक है एक्सेट्रा इस तरह की कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया था इन लोगों ने। Punishment should be as per as per the category of the offender इन्होंने क्या कहा कि जो पनिशमेंट होनी चाहिए वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नहीं होनी चाहिए, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नहीं होनी चाहिए, लेकिन वो डिपेंड होनी चाहिए कैटेगरी पर कि कौन सी कैटेगरी का ऑफेंडर है पनिशमेंट उस हिसाब से देनी चाहिए, ठीक है? तो ये हो गया नियो क्लासिकल स्कूल अब बात करते हैं पॉजिटिव स्कूल के बारे में। पॉजिटिव स्कूल नाइनटीन सेंचुरी में था। इसके मेन एक्सपोनेंट्स एक्सपोनेंट्स का मतलब होता है सपोर्टर्स इसके जो मेन एक्सपोनेंट्स थे वो थे Lombroso Garofalo and Enrico Ferri ठीक है, ये तीन लोग थे, इन्होंने रिजेक्ट कर दिया था free will theory free will theory मैंने किसमें बताई? क्लासिकल स्कूल में। इन्होंने उस थ्योरी को रिजेक्ट कर दिया। अकॉर्डिंग टू लोम्ब्रोसो थ्योरी तीन तरीके के क्रिमिनल होते थे। मतलब वो क्या कहते थे कि जो क्रिमिनल होता है वो बॉर्न क्रिमिनल होता है। ठीक है? तो born criminal focused on biological characteristics जो कुछ भी जो सारी चीज़ें थी उन्होंने किस चीज़ पे फोकस किया? बायोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स पे फोकस किया और उन्होंने कहा कि जो क्रिमिनल्स होते हैं बहुत ही लेस सेंसिटिव होते हैं। इन्होंने जो है क्रिमिनल्स को तीन पार्ट में डिवाइड किया, सब मतलब तीन कैटेगरीज करी। सबसे पहला था बॉर्न क्रिमिनल, वही मैंने आप लोग को बताया। इन्होंने कहा कि जो क्रिमिनल होता है वो बॉर्न क्रिमिनल होता है, या फिर वो इंसेन हो सकता है, बिल्कुल ही पागल हो सकता है कि उसे सेंस नहीं है कि वो क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है, या फिर वो क्रिमिनॉइड हो सकता है। तो ये तीन कैटेगरीज उन्होंने बताई। अब इसमें देख लेते हैं एनरिको फेरी की थ्योरी क्या थी भाई, क्योंकि तीन लोग थे ना सपोर्ट करने वाले, तो सबको अलग अलग पढ़ना पड़ेगा। तो एनरिको फेरी फेरी की जो थ्योरी थी वो चैलेंज कर रही थी लोम्ब्रोसो की थ्योरी को, ठीक है। इन्होंने कहा कि जो इमोशनल, सोशल और जियोग्राफिकल फैक्टर्स हैं वो भी रिस्पॉन्सिबल होते हैं। इन्होंने कहा, जैसे आपने लोम्ब्रोसो ने कहा था कि बायोलॉजिकल फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल हैं, लेकिन नहीं, इन्होंने कहा कि बायोलॉजिकल होंगे लेकिन इमोशनल, सोशल और जियोग्राफिकल फैक्टर्स भी हैं, वो भी रिस्पॉन्सिबल होते हैं। इन्होंने क्रिमिनल्स को पाँच कैटेगरीज में डिवाइड किया, born criminal, occasional criminal, passionate criminal, insane और हैबिचुअल। इन्होंने पाँच कैटेगरीज में क्रिमिनल्स को डिवाइड किया। फिर आते हैं गैरोफालो की थ्योरी पर। इन्होंने क्या किया, दोनों ही थ्योरी को इन्होंने रिजेक्ट कर दिया, दोनों की थ्योरी को इन्होंने रिजेक्ट कर दिया, फेरी की और लोम्ब्रोसो की थ्योरी को रिजेक्ट किया। इन्होंने क्रिमिनल को डिवाइड किया चार कैटेगरीज में। सबसे पहले तो एंडेमिक क्रिमिनल्स, यानी कि जो मर्डर वगैरह करते हैं वो। फिर आते हैं वायलेंट क्रिमिनल्स, जो कि बहुत ही एग्रेसिव होते हैं नेचर में और जल्दी ही किसी की बातों से इन्फ्लुएंस हो जाते हैं। मतलब ऐसे समझो कि कोई उनको मतलब उकसा दे उस चीज को करने के लिए तो उनको बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता है और फिर वो कोई क्राइम कमिट कर देते हैं, तो वो वायलेंट क्रिमिनल्स हो गए। Criminals lacking in sentiment of probity. Sentiment of probity का मतलब है कि जो बिल्कुल ही इमोशनलेस क्रिमिनल्स होते हैं वो, और फिर लस्टफुल क्रिमिनल्स। लस्टफुल क्रिमिनल्स का मतलब है जो लोग रेप कमिट करते हैं वो क्रिमिनल्स। तो उन्होंने चार कैटेगरीज में क्रिमिनल्स को डिवाइड कर दिया। तो यहाँ पर हमारा हो गया ये वाला स्कूल भी, पॉजिटिव स्कूल भी कंप्लीट। अब हम बात करेंगे सोशियोलॉजिकल स्कूल के बारे में, second last, which which was in twentieth century, twentieth century में था। इस स्कूल के हिसाब से external factors are responsible, external factors responsible होते हैं। इन्होंने रिजेक्ट किया बॉर्न क्रिमिनल के कॉन्सेप्ट को। इन्होंने कहा कोई पैदा होते ही क्रिमिनल नहीं बन जाता है। Criminal behaviour is learned, criminal behaviour को सीखा जाता है and is conditioned by the social environment. और कंडीशन करने वाला सोशल इन्वायरमेंट होता है, मतलब एक माहौल सा होता है, उससे ही कोई भी इंसान क्रिमिनल बनता है। ये कोई ऐसा नहीं है कि वो पेट से ही क्रिमिनल होता है, ठीक है। इसके कॉजेज क्या हो सकते हैं, किसी भी इंसान का क्रिमिनल बनने के कॉजेज क्या हो सकते हैं? तो पॉवर्टी हो सकता है, मान लो कि उसके घर में भाई पैसा नहीं है तो इस वजह से वो चोरी करता है, ठीक है। तो उसके ये सब हालातों पे डिपेंड करता है इनके इस स्कूल के हिसाब से। बैड एसोसिएशन, संगत का असर होता है, सबको पता है। तो संगत, बैड एसोसिएशन का मतलब ये है कि उसको अगर गलत संगत मिल जाती है तो वो क्रिमिनल बन जाता है। ब्रोकन फैमिली इन्वायरमेंट, उसकी फैमिली में मतलब कोई भी बहुत ही लोग डिवाइडेड होकर के रहते हैं, ठीक है, कोई साथ में नहीं रहता, तो हो सकता है कि ये सारे फैक्टर्स भी एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं ये, कि इस वजह से उसको वो क्रिमिनल बनने पे मजबूर हो गया, ठीक है।
तो ये कॉन्सेप्ट था सोशियोलॉजिकल स्कूल का। अब हम बात करेंगे जियोग्राफिकल स्कूल के बारे में। तो इसमें तो ये concept of crime is related with the geographical environment इसमें क्या कहा गया कि जो क्राइम का जो कॉन्सेप्ट है वो जियोग्राफिकल इन्वायरमेंट से रिलेट करता है। कैसे? क्राइम वहाँ पर बहुत कम होगा जहाँ लैंड फर्टाइल होगी। क्राइम वहाँ पर बहुत कम होगा जहाँ लैंड फर्टाइल होगी और क्राइम वहाँ पर बहुत ज़्यादा होगा जहाँ लैंड ज़्यादा फर्टाइल नहीं। ठीक है? और जो क्राइम अगेंस्ट पर्सन होता है, वो समर्स में होता है इनके, इस स्कूल के हिसाब से। और अगर कोई क्राइम प्रॉपर्टी के अगेंस्ट हो रहा है तो वो विंटर्स में होता है, ठीक है? And rate of crime is high near the equator इनके हिसाब से जो रेट ऑफ़ क्राइम था, वो बहुत ज़्यादा था इक्वेटर के पास। तो ये हुआ हमारा जियोग्राफिकल स्कूल ये सारी चीज़ें, ये सारे स्कूल्स I hope आप लोग को अच्छी तरीके से क्लियर हुए होंगे। और इस सारे Schools Of Criminology के नोट नोट्स आप लोगों को शॉर्ट्स के फॉर्म में मिल जाएँगे। तो बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं कि मैंने यहाँ पर कुछ नहीं लिखा है, वो मैं आप लोग को शॉर्ट्स के फॉर्म में प्रोवाइड कर दूँगी, ठीक है? तो I hope आप लोगों को ये सारी चीज़ें अच्छी तरीके से समझ में आई होंगी। फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम है तो please let me know in the comment section और अगर आप लोग इस टॉपिक पे वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा। Thank you so much.